गृह मंत्रालय ने आज असम में एनआरसी लागू कर दिया है और 19 लाख से ज़्यादा लगभग लिस्ट जारी की है। मनोज तिवारी हमारे साथ हैं, बीजेपी अध्यक्ष, क्या कहना चाहेंगे सर इसमें?
कि एनआरसी एक बहुत ही अच्छा प्रयास हुआ, जिसके कारण जो इलीगल घुसपैठिए थे, जो चोरी से सीमा पार करके वेश बदल करके और रहने लगते हैं भारत में। असम में भी ये समस्या है, बंगाल में भी ये समस्या है, दिल्ली में भी ये समस्या है। तो आज उसमें एक बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट आया। 19 लाख लोग वो लोग पाए गए कि वो लोग रोहिंग्याज, बांग्लादेशी इलीगल घुसपैठिए हैं। हर बांग्लादेशी इलीगल नहीं है। तो इसके लिए हम धन्यवाद करते हैं गृह मंत्री जी को, अमित शाह जी को। और हम साथ साथ ये भी अब कोशिश कर रहे हैं कि दिल्ली में भी एनआरसी जल्द से जल्द लागू होना चाहिए।
आप पहले भी कहते आ रहे हैं कि दिल्ली में एनआरसी लागू होना चाहिए और आज भी कहा आपने।
हाँ, क्योंकि एनआरसी एक बहुत अच्छी प्रक्रिया है। देखिए, हम आतंकवाद से लड़ रहे हैं ना, आए दिन हमारे देश में आतंकवादी घटनाएं हो जाती थी और तो यही आतंकवादी घटना होती करने कौन आता था? तो जब इलीगल घुसपैठिया कोई कश्मीर से घुस गया, कोई बांग्लादेश की सीमा से घुस गया, कोई रोहिंग्याज के रूप में घुस गया, तो कौन उनकी जिम्मेदारी लेगा? और फिर इलीगल घुसपैठियों के लिए तो किसी देश में जगह नहीं है। अब हमारे देश में कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने, जिनसे अब सवाल पूछा जाने, पूछाए जाने चाहिए कि भाई 19 लाख इलीगल लोग कैसे असम में आए, किसने इनको राशन कार्ड दिया, किसने इनको वोटर आईडी कार्ड दी। तो वैसे ही दिल्ली में भी सेम प्रोसेस शुरू होना चाहिए, क्योंकि दिल्ली देश की राजधानी है और यहाँ के हर व्यक्ति को सुरक्षित रखना बहुत ज़रूरी है और इलीगल घुसपैठिए सुरक्षा पे खतरा है।
दिल्ली में आपकी सरकार आती है तो आपको इसको लागू करेंगे?
इसमें तो कोई दो राय है ही नहीं भाई। हम जब दिल्ली में अभी भी हम मांग तो कर ही रहे हैं, हम तो इसके पक्ष में हैं, तो निश्चित रूप से हम उनको एनआरसी को, एनआरसी दिल्ली में भी लागू करने के हम पक्षधर हैं, तो लागू होगा ही।
लगता है आपको दिल्ली में कुछ लोग रह रहे होंगे ऐसे?
ये संख्या मेरे अनुमान से 15 लाख के आसपास है, जो लोग हमारे हिंदुस्तान के किसी गांव के नहीं हैं और यहाँ वेश बदल के रह रहे हैं और वो उनके ऊपर एनआरसी के तहत कार्रवाई अवश्य होनी चाहिए।
कितना मुश्किल होगा उनको ढूंढना, आइडेंटिटी भी बनवा लिया होगा उन्होंने कहा एक आधार।
नहीं, कितना भी मुश्किल होगा, हम किसी के साथ अन्याय नहीं होने देंगे। कोई निर्दोष को सजा नहीं होगी और जो दोषी होगा वो बचेगा नहीं। ऐसा हमें एनआरसी के मामले में, इलीगल घुसपैठियों के मामले में एनआरसी ऐसा कानून है।
ये थे मनोज तिवारी जी, कैमरामैन अभिषेक के साथ धर्मेंद्र कुमार, Live News Delhi.